हेलो स्टूडेंट, मैं SRIKANT DIWAKAR आज आप लोगों को क्लास टेन का मैथमेटिक्स का एक चैप्टर ट्रिगोनोमेट्री शुरू करने जा रहा हूँ। हालांकि कोरोना वायरस की वजह से हम लोग बहुत लेट हैं, फिर भी आज से ही सही शुरू करते हैं। जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो अभी, उम, दिन के लगभग पाँच बजने वाले हैं, तो गुड आफ्टरनून। हम लोग शुरू करेंगे ट्रिगोनोमेट्री। तो trigonometry is a branch of mathematics that studies relationship between sides, lengths and angle of a triangle. Trigonometry हम लोगों को एक रिलेशनशिप डेवलप कराती है जो किसी भी राइट ट्रायंगल में उसके साइड और एंगल के बीच के रिलेशनशिप को डेवलप करती है। इसमें, इस ट्रिगोनोमेट्री में बेसिकली कुछ ज़्यादा नहीं है। हाँ, ये है कि क्लास टेन के पॉइंट ऑफ व्यू से ये एक नया टॉपिक ज़रूर है, लेकिन इससे पहले हम लोग, अ, पाइथागोरस थ्योरम के बारे में जानते हैं। तो पाइथागोरस थ्योरम में ही ट्रिगोनोमेट्री का एप्लीकेशन एक तरह से हुआ है कि trigonometry is largely based on the Pythagoras theorem which is used to calculate the length of side of a triangle. तो आइए हम लोग चलते हैं अपने चैप्टर पे। तो उस चैप्टर में आज का जो चैप्टर है ये है ट्रिगोनोमेट्री, और इस ट्रिगोनोमेट्री में हम लोग पढ़ेंगे basically relationship between side and sides and angles of a right triangle, of a right triangle. हम लोग इस चैप्टर में बेसिकली यही चीज़ पढ़ेंगे कि किसी भी राइट ट्रायंगल में कंडीशन ये है कि राइट ट्रायंगल में उसके साइड और एंगल के बीच में क्या रिलेशनशिप होता है और वो कैसे डेवलप होता है, वो कौन-कौन से मैथमेटिकल फंक्शन के थ्रू एक दूसरे से जुड़ा हुआ होता है। तो आगे चलने से पहले हम लोग आते हैं कि हम लोग इन चीज़ों को पढ़ते ही क्यों हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स जब मैं अर्लियर क्लासेज या अर्लियर ईयर्स में जब पढ़ाता था प्रीवियस क्लासेज में, तो उन लोगों का एक सवाल होता था कि ट्रिगोनोमेट्री जो शुरू में आता है तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता है उन लोगों के लिए, क्योंकि नया चीज़ें हमेशा परेशानी क्रिएट करती हैं। तो उसमें बच्चे पूछते थे कि हम पढ़ते ही क्यों हैं। तो मैं आपको बताऊं कि पढ़ते इसलिए हैं कि एक तो है कि ज़िंदगी में, ज़िंदगी को आरामदायक बनाने के लिए हम लोगों को रिसर्च वगैरह करनी पड़ती है, उसमें इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल होता है। उससे ऊपर अगर हम अपने हिसाब से सोचें तो ट्रिगोनोमेट्री का सबसे बेहतर इस्तेमाल वर्ल्ड ऑफ म्यूज़िक में हुआ है। बड़े-बड़े म्यूजिक प्रोड्यूसर्स और इंजीनियर्स जो होते हैं वो ट्रिगोनोमेट्रिकल फंक्शंस का एक कैलकुलेटर तैयार करते हैं और इस कैलकुलेटर से उस म्यूजिक के साउंड्स को, वॉल्यूम को, उसके बेस को ऑल्टर किया जाता है। अब बच्चे, आजकल के बच्चे तो ज़्यादातर वीडियो गेम्स वगैरह में डेवलप, ज़्यादातर वीडियो गेम्स वगैरह में बिज़ी रहते हैं। तो आपको मैं बताऊं कि वीडियो गेम्स में जो बैरियर आता है नेक्स्ट लेवल में आने से पहले, उस गेम के बीच में भी बहुत सारा बैरियर से हो करके हम लोगों को क्रॉस करना पड़ता है। तो उस बैरियर को डिज़ाइन करने के लिए भी ट्रिगोनोमेट्री का इस्तेमाल होता है। ट्रिगोनोमेट्री का इस्तेमाल मॉडर्न आर्किटेक्चर में बहुत ज़्यादा होता है। जैसे कहीं रोड बनाना हो, कोई कर्व शेप बनाना हो या पानी का टंकी बनाना हो, ये सब चीज़ों में ट्रिगोनोमेट्री का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है। फिर डिजिटल इमेजिंग करनी हो, डिजिटल इमेज अगर हमको बनाना है तो उस तरह से उस वाले फील्ड में भी हम ट्रिगोनोमेट्री का इस्तेमाल करते हैं। इंटीरियर डिज़ाइनिंग करना हो, अगर घर वगैरह में कुछ इंटीरियर डेकोरेशन करना हो तो उस तरह के डेकोरेशन में भी अगर साइंटिफिकली वे में उसको किया जाए तो इस टॉपिक का यूज होता है। तो इस टॉपिक में बेसिकली हम लोग पढ़ेंगे, सबसे पहला जो टॉपिक है वो टॉपिक है टी रेशियो का। और इस टी रेशियो में हम शुरू में तीन मैथमेटिकल फंक्शन इंट्रोड्यूस करेंगे। तो मेरा मतलब तीन से नहीं होगा, मेरा मतलब सिर्फ दो से होगा, क्योंकि तीसरा इन दोनों पे डिपेंड करता है। तो उस टी रेशियो में जो प्रिलिमिनरी हैं वो हैं, जो बेसिक हैं वो तीन फंक्शन ये हैं, साइन, दूसरा नंबर है कॉस, और तीसरा नंबर जो इन दोनों पे डिपेंड है वो है टैन। तो हम इन तीन बेसिक्स टी रेशियो का जानकारी हम इस चैप्टर में करेंगे कि उनका इस्तेमाल हम मैथमेटिकल प्रॉब्लम पे कैसे करते हैं। और टी रेशियो सिर्फ तीन ही नहीं होते, ये छः होते हैं, लेकिन बाकी का जो तीन होते हैं वो इस पहले वाले तीन का अपोजिट होते हैं। जैसे साइन का अपोजिट कोसेक, कॉस का अपोजिट सेक एंड टैन का अपोजिट कॉट।
तो हम इस पूरे टॉपिक में ये छह ट्रिगोनोमेट्रिकल रेशियो के बारे में पढ़ेंगे। आइए हम लोग जानते हैं कि ये साइन, कॉस, इन सभी चीज़ों का इस्तेमाल हम लोग कैसे करते हैं और ये होता क्या है। तो आपको मैंने शुरू में ही ये बात बता दिया कि ट्रिगोनोमेट्री जो है वो राइट ट्रायंगल में इस्तेमाल होता है। तो राइट ट्रायंगल में इस्तेमाल करने के लिए आइए एक राइट ट्रायंगल, उस राइट ट्रायंगल में A B C, angle B 90 degree, क्योंकि हमारा ये कंडीशन है कि हम इसका इस्तेमाल हमेशा राइट ट्रायंगल में ही करेंगे। अच्छा, एक बात आप जानते हैं, शुरुआत में ही पिछले क्लासेज में भी हम लोग पढ़े कि 90 डिग्री के सामने वाले साइड को हम लोग हाइपोटेन्यूज के नाम से जानते हैं। ये हाइपोटेनियस, हाइपोटेन्यूज, ठीक। तो जब तक इस राइट ट्रायंगल में बाकी का ये जो दो साइड आप देख रहे हैं ए बी और बी सी, ये दोनों के बीच का ही एंगल है 90 डिग्री। इसमें हमको ये बता पाना तब तक असंभव है या मुश्किल है कि इसमें ए बी परपेंडिकुलर है या बी सी परपेंडिकुलर है, ए बी बेस है या बी सी बेस है। तो जैसे ही इस ट्रायंगल में 90 डिग्री के अलावा ए और सी में से कोई भी एक एंगल को हम फिक्स कर लें, तो अब हमको परपेंडिकुलर और बेस डिसाइड करना आसान हो जाता है। बच्चों, हम लोग एंगल को थीटा से डिनोट करते हैं। ये जो सिंबल है इसको हम लोग थीटा पढ़ते हैं, थीटा। तो थीटा का सामने वाला जो साइड होता है, जिस एंगल को हमने कंसीडर किया हुआ है, थीटा का इन फ्रंट में जो अपोजिट जो साइड होता है वो साइड हमेशा परपेंडिकुलर के नाम से जाना जाता है, वही परपेंडिकुलर साइड होता है। और थीटा के एडजेसेंट में जो साइड होता है, थीटा के एडजेसेंट साइड, वो साइड हमेशा बेस के नाम से जाना जाता है। और 90 डिग्री के सामने वाला जो साइड होता है, ये साइड हाइपोटेन्यूज होता है, ठीक। तो इसमें जब हमारा एंगल चेंज होगा, मान लेते हैं कि अब मेरा, अभी हमने जो एंगल सी को कंसीडर किया था, वो हम सी को ना कंसीडर करके हम अपने एंगल ए को कंसीडर करें, हम ए को थीटा माने, तो अब मेरे लिए ए के अपोजिट में बी सी साइड हो जाएगा और उस वक्त बी सी जो है वो परपेंडिकुलर की तरफ बिहेव करेगा। और बी सी परपेंडिकुलर और थीटा के एडजेसेंट साइड ये ए बी, ये हो गया हमारा बेस।
ये बेस और एंगल बी 90 डिग्री और इसके सामने वाला जो साइड है ये साइड हाइपोटेन्यूज हो जाएगा, हाइपोटेन्यूज। तो हम लोग इस तरह से परपेंडिकुलर और बेस डिसाइड करते हैं और इन्हीं अपोजिट साइड, एडजेसेंट साइड और हाइपोटेन्यूज के बीच में एक रिलेशनशिप हम बाकी के तीन ट्रिगोनोमेट्रिकल या छह trigonometrical ratio sine theta, cos theta, tan theta के बीच में डेवलप करेंगे कि ये कैसे कैसे होता है। तो आइए हम लोग वहाँ पे देखें कि वो साइन थीटा, कॉस थीटा और tan theta, बाकी के जो टी रेशियो हैं वो साइड और एंगल के साथ में कैसे रिलेशनशिप बनाते हैं। तो एक हम सबसे पहले एक राइट ट्रायंगल बना देते हैं। उस राइट ट्रायंगल में A B C B is 90 degree और हम सी को अपना एंगल कंसीडर करते हैं जिसको हम नॉमिनेट करते हैं थीटा से। अच्छा, एक मैं बात और बता दूं कि ये जो टी रेशियो में हम लोग बार-बार ये साइन पढ़ रहे हैं, कॉस, टैन, कोसेक, सेक और कॉट, ये सब बेसिकली फंक्शन है। ये एक मैथमेटिकली फंक्शन है, मैथमेटिकल फंक्शन है। आप हायर क्लास में चलेंगे तो पता जानेंगे कि फंक्शन क्या होता है। तो ये फंक्शन और इस फंक्शन, ये जो फंक्शन है वो इस थीटा एंगल पे ऑपरेट हुआ है। तो मिल करके पूरा जो एक सिस्टम डेवलप होता है उसको हम लोग बोलते हैं साइन थीटा। साइन थीटा मतलब साइन एक मैथमेटिकल फंक्शन जो इस एंगल पे ऑपरेट हुआ है और इसको पूरे हम लोग कंबाइंड रूप से साइन थीटा या सिन थीटा के नाम से जानते हैं। तो सिन थीटा जो है वो हमारे इस right triangle A B C में थीटा का अपोजिट ये देखिए ए बी अपोजिट और उसके एडजेसेंट में बी सी और ये साइड हाइपोटेनियस। तो हम लोग ये अपोजिट साइड, एडजेसेंट साइड और हाइपोटेनियस के बीच के रिलेशनशिप को इस एंगल के साथ डिफाइन करेंगे। तो जो सबसे पहला टी रेशियो है साइन थीटा, तो साइन थीटा को डिफाइन किया गया अपोजिट, अपोजिट बाय हाइपोटेन्यूज।
अपोजिट बाय हाइपोटेन्यूज, या फिर अपोजिट को हम लोग क्या बोले, अपोजिट को हम लोग बोले perpendicular, perpendicular by hypotenuse, hypotenuse. तो शॉर्ट फॉर्म में परपेंडिकुलर को P और हाइपोटेन्यूज को H, यानी कि sine theta is equal to P by H। अगला टी रेशियो कॉस थीटा। आपको फिर मैं बता दूं, कॉस एक फंक्शन है जो इस थीटा एंगल पे ऑपरेट हुआ है और मिल करके पूरा एक सिस्टम कॉस थीटा तैयार हुआ है। तो cos theta is equal to adjacent, adjacent, adjacent क्या, एडजेसेंट साइड, अपोजिट साइड, तो adjacent side divided by hypotenuse, या अपोजिट साइड को BC बाई में हाइपोटेनियस AC, इसी को शॉर्ट में हम लोग लिखेंगे B बाई एच। तो cos theta is equal to B by H। और मैंने आपको बताया कि tan थीटा जो एक फंडामेंटल ही टी रेशियो है, ये एक रिलेशनशिप इन दोनों के बीच में ही हो जाता है। Tan theta is equal to sine theta divided by cos theta. ठीक, तो अभी आप पढ़े कि sine theta is equal to P by H, sine theta is equal to P by H divided by cos theta is equal to B by H. अब आप अकॉर्डिंग टू मैथमेटिक्स आपको पता है कि ये एच और एच कैंसिल, तो हमारे पास जो बच गया वो है पी डिवाइडेड बाई बी, यानी कि tan theta is equal to perpendicular divided by base. या हम अपने हिसाब से देखें तो tan थीटा, अगर हम अपने सिनेरियो में देखें, जो हम अपने फिगर के रिस्पेक्ट में देखें, तो tan theta is equal to opposite और बाई में एडजेसेंट, अपोजिट बाई एडजेसेंट। तो ये इतना बेसिक्स है। इसी बेसिक्स को लेकर के हम आगे बढ़ेंगे और अपने मैथमेटिकल क्वेश्चन जो है, मैथमेट मैथ के जो चैप्टर में क्वेश्चन है एक्सरसाइज में, उस सारे एक्सरसाइज के प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो ये तो हो गया थ्री फंडामेंटल टी रेशियो। तीन के अलावे भी और तीन होते हैं, और वो तीन जो होते हैं वो ये होते हैं cosec theta, सेक थीटा और कॉट थीटा। तो आपको मैं बता दूँ कि कोसेक थीटा जो है वो इनवर्स होता है साइन थीटा का। कोसेक थीटा साइन थीटा का इनवर्स होता है। और आप ये बात लिखना बहुत अच्छे से जानते हैं कि sine theta is equal to one by cosec theta, या सॉरी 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 हम कोसेक थीटा के बारे में पढ़ रहे थे, तो cosec theta is equal to one by sine theta. और अभी हम लोग अभी क्या पढ़े कि one divided by sine theta के लिए हम लोगों ने क्या बोला, पी और बाई में एच। जब हम इसका ऑपरेशन को सही से सिंप्लीफाई कर देते हैं तो हमको मिल जाएगा H divided by P, means hypotenuse, hypotenuse divided by perpendicular, perpendicular. ये cosec theta. Sec theta is equal to one divided by cos theta. और अभी हम लोग पढ़े कि one divided by cos theta की जगह पे बी बाई एच। तो यहाँ से जब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आएगा H divided by B, means hypotenuse divided by base. ये बना कॉस सेक थीटा। उसके बाद आता है कॉट थीटा। तो cot theta is equal to one by tan theta. और अभी हम पढ़े कि one divided by tan theta मतलब P by B, perpendicular by base. जब इसको हम सिंप्लीफाई कर लेंगे तो ये हो जाएगा B by P, means base और बाई में परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर। तो ये आपके पास छह टी रेशियो और उनका रिलेशनशिप साइड के साथ। तो आइए मैं फिर से एक बार समराइज़ कर देता हूँ। समराइज़ कर देने में है कि हम ट्रिगोनोमेट्रिकल रेशियो जो मेरे पास छः हैं, तीन बेसिक और तीन उसका इनवर्स। तो उस तीन बेसिक के बारे में मैंने आपको बताया कि कोई भी ट्रिगोनोमेट्रिकल रेशियो की बात जब हम लोग करते हैं तो वो बेसिकली दो चीज़ों से मिलके बना होता है। एक उसमें फंक्शन होता है और दूसरा एंगल होता है। और जैसे ही हम लोग किसी राइट ट्रायंगल में एंगल को 90 डिग्री के अलावा जो एंगल है उस एंगल को कंसीडर कर लेते हैं तो उस एंगल का सामने वाला साइड जो है वो परपेंडिकुलर हो जाता है और उसके एडजेसेंट में जो साइड लगा हुआ है वो बेस हो जाता है, एडजेसेंट साइड ये बेस हो जाता है। और आप बच्चे पहले से ही जानते हैं कि 90 डिग्री के फ्रंट वाला साइड को हम लोग हाइपोटेनस के नाम से जानते हैं। तो हमारा जो टी सिक्स टी रेशियो आया उसमें फर्स्ट आया साइन थीटा, तो sine theta is equal to perpendicular by base, short में P by perpendicular by sorry hypotenuse, P by H. Second one cos theta, cos theta is equal to base by hypotenuse, B by H. Third one tan theta, tan theta is equal to perpendicular और बाई में base P by B. Fourth cosec theta, मैंने आपको बताया कि ये साइन का इनवर्स होता है तो उस नाते ये रेशियो उलट जाएगा, hypotenuse by perpendicular, H by P. Sec theta hypotenuse by base, H by B. और six number cot theta, base और बाई में परपेंडिकुलर, बी और बाई में पी। तो यही छः टी रेशियो हैं जिनके बारे में हम लोगों को एक्सरसाइज 8.1 में पूरा स्टडी करना है। ठीक, तो ये इतना फॉर्मूला हम आपसे उम्मीद करेंगे कि आप समझ गए होंगे और इनको याद भी आप कर लेंगे। तो धीरे-धीरे हम लोग आगे बढ़ेंगे। आज पहला एक्सरसाइज मैं पढ़ा दिया हूँ और उस एक्सरसाइज में हम इतने फॉर्मूला लिख दिए हैं, ये फॉर्मूला आपको याद रखेगा। ध्यान रखिएगा, बिना फॉर्मूला का इस चैप्टर में आगे बढ़ना मुश्किल हो जाएगा। तो आप सही से इसको याद रखेंगे और याद रखने के बाद हम लोग, उम, कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो आइए मैं आपको अपने मन से कुछ क्वेश्चन बताता हूँ। आप ट्रिगोनोमेट्री का आप साइट पे भी जा करके और एनसीईआरटी का, एनसीईआरटी मैथमेटिक्स क्लास 10 डाल करके और 8.1 सर्च करेंगे तो वहाँ से वो चैप्टर आ जाएगा और उस चैप्टर को आप डाउनलोड करके और बनाएंगे उसके क्वेश्चन को। आइए हम लोगों को अगर बताना हो तो जैसे first number question, question number 1 अगर हम आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे कराएं कि if sine theta is equal to three by five, then find all T ratio.
अगर साइन थीटा का वैल्यू थ्री बाई फाइव है तो बाकी के टी रेशियो को कैलकुलेट करिए। तो यहाँ से हम अभी आपको बताए कि साइन थीटा हमारे क्वेश्चन में दिया हुआ है थ्री बाई फाइव और हमने अभी आपको बताया कि sine theta is equal to P by H. ठीक, तो यहाँ से हो जाएगा, अगर इन दोनों को हम सिंप्लीफाई करके देखें कि sine theta is equal to three by five and sine theta is equal to P by H, ये फॉर्मूला हो गया और ये मैथमेटिक्स दिया हुआ है, उसका एक वैल्यू दिया हुआ है। तो यहाँ से हम पाएंगे कि लेफ्ट हैंड साइड में साइन थीटा तो राइट हैंड साइड भी बराबर। तो यहाँ से एक बस मैं ऐसे ही रफ के लिए लिख रहा हूँ कि P by H is equal to three by five. और आप प्रीवियस क्लास में आपको बताया गया होगा कि अगर दो रेशियो इस तरह से बराबर हो जाते हैं तो हम लिख सकते हैं कि P is equal to three K and H is equal to five K. अब किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में आपके पास तीन साइड होते हैं, परपेंडिकुलर, हाइपोटेन्यूज और बेस। तो यहाँ बेस हमको नहीं पता है तो हम बेस को पहले कैलकुलेट कर लेंगे। और हम पाइथागोरस थ्योरम से ये जानते हैं कि base is equal to hypotenuse का स्क्वायर माइनस परपेंडिकुलर का स्क्वायर का स्क्वायर रूट। तो यहाँ से मुझे मिल गया h, तो h का वैल्यू यहाँ पे है फाइव के, तो फाइव के का होल स्क्वायर माइनस थ्री के का होल स्क्वायर। तो यहाँ से मिला twenty five K square minus nine K square, square root sixteen K square is equal to four K. ठीक, तो बेस भी अब हमें पता चल गया। तो हमें हमारा ट्रिगोनोमेट्रिकल रेशियो बताने के लिए तीन ही चीज़ चाहिए था, परपेंडिकुलर चाहिए था, हाइपोटेन्यूज चाहिए था और बेस चाहिए था, वो मेरे पास आ चुका। साइन थीटा का वैल्यू ऑलरेडी ऑलरेडी दिया गया है, तो बाकी का फाइव रिमेनिंग टी रेशियो है उसको हम कैलकुलेट कर लेंगे। कॉस थीटा, तो cos theta is equal to formula में अभी आपको हम बताएं बेस अब बाई में हाइपोटेन्यूज, तो बेस का वैल्यू अभी हम लोग निकाले फोर के, तो ये आया four K divided by five K, H का वैल्यू। तो यहाँ से के और के कैंसिल, तो four by five, cos theta का वैल्यू हो जाएगा फोर बाई फाइव। फिर आते हैं टेन थीटा, तो टेन थीटा के लिए आपको मैंने बताया पी बाई बी, तो P का वैल्यू है मेरे पास थ्री के और B का वैल्यू है फाइव के, ठीक, B का वैल्यू सॉरी फोर के, तो K और K cancel, तो हमारे पास वैल्यू आ गया थ्री बाई फोर आंसर। ठीक, फिर उसके बाद कोसेक थीटा, तो कोसेक थीटा के लिए हमने आपको बताया एच बाई पी, तो एच का वैल्यू फाइव के और पी का value three K is equal to five by three. ठीक, तो ये आपका हो गया <clears throat> कोसेक थीटा। उसके बाद सेक थीटा, तो sec theta is equal to H और बाई में बी, तो फाइव के और बाई में फोर के, तो यहाँ से फाइव बाई फोर। और cot theta, cot theta is equal to B और बाई में पी, तो बी का वैल्यू फोर के और पी का वैल्यू थ्री के, तो यहाँ से फोर बाई थ्री। तो ये इस तरह से हम लोग पूरा का पूरा टी रेशियो, सिर्फ एक टी रेशियो हमें दिया हुआ था sine theta is equal to three by five और रिमेनिंग हम five T ratio cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta और कॉट थीटा हम लोगों ने कैलकुलेट किया है। तो आज के लिए बस इतना ही। हम आपसे उम्मीद करेंगे कि आप नेट से जा करके या अगर आपके पास बुक अवेलेबल हो तो क्लास टेन का N C R T trigonometry chapter का 8.1 एक्सरसाइज आप सॉल्व करने की कोशिश करेंगे और उस सॉल्व करने के दौरान जो भी क्वेश्चन आप फंसेंगे कमेंट में आप उस चैप्टर का नाम और वो क्वेश्चन नंबर लिख दीजिएगा। हम आपको अगले क्लासेज में आगे पढ़ने से पहले उन सारे क्वेश्चन को सॉल्व करके बता दूंगा और फिर आगे पढ़ाऊंगा। Thank you.